नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, हिंदुओं में ही नहीं बल्कि अन्य समुदायों में भी दिवाली का त्योहार बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। दिवाली का पर्व हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। दोस्तों, इस साल दिवाली 4 नवंबर सन 2021 यानी गुरुवार के दिन मनाई जाएगी। दोस्तों, मान्यता है कि मां लक्ष्मी को साफ सफाई बेहद प्रिय है तथा वे वहीं वास करती हैं जहां साफ सफाई रहती है। ऐसे में दोस्तों, दिवाली के कई दिन पहले से ही लोग अपने घरों की साफ सफाई करने में लग जाते हैं। दोस्तों, घर की साफ सफाई के दौरान यदि ये पांच चीजें अचानक मिल जाएं जिसे आप भूल चुके हों तो समझ लें आप पर मां लक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है और आपके घर पूरे साल जमकर पैसा आने वाला है। तो कौन सी वो पांच चीजें हैं, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन उससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए जय मां लक्ष्मी, ताकि आपके घर कभी रुपये पैसों की दिक्कत ना हो और आप हमेशा धनवान बने रहें और गरीबी आपको कभी छू ना पाए। चलिए अब जानते हैं। दोस्तों, सफाई के दौरान आपको अपनी पर्स में या किसी कपड़े के जेब में रुपये या पैसे मिल जाएं तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे पैसों को किसी धार्मिक कार्य में लगाने से मां लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है और घर में हमेशा बरकत बनी रहती है। दोस्तों, घर की या पूजा स्थल की सफाई के दौरान मुरली या मोर पंख का मिलना बेहद शुभ होता है। कहा जाता है इन चीजों का संबंध भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण से है। इनके मिलने से घर में मां लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहता है। दोस्तों, घर की सफाई के दौरान अगर आपको कौड़ी मिल जाए तो इसे गंगा जल से स्नान कराकर इसे धन वाले स्थान पर रख लेना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है।
दोस्तों, रसोई को साफ करते समय यदि वह चावल मिल जाए जिसे आप पूरी तरह से भूल गए हों, तो यह आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली होगा। दोस्तों, घर की सफाई करते समय कहीं पर यदि कोरा लाल कपड़ा मिल जाए तो इसे संभाल कर रख लेना चाहिए। मान्यता है कि यह लाल कपड़ा आपके सुनहरे वाले कल का संकेत होता है। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ खास चीजें जो दिवाली से पहले अपने घर की सफाई में अगर आपको मिल जाएं तो यकीनन माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होने वाली है और आपके घर पूरे साल जमकर पैसा आने वाला है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, कहीं आपके साथ भी तो ऐसा नहीं हो रहा है, तो आप हो जाइए बिल्कुल खुश। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।